हेलो वीवर्स आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप डेस्टॉप से वीडियो के लाइक वीडियो को हटा सकते हैं सुबह आमने Android में लाइव वीडियो को अठाने का तरीका बताया था इस समय हम डेस्टॉप से आपको लाइव वीडियो को अठाने का तरीका बता रहे हैं जिसमें सबसे पहले आपको YouTube पे जाना पड़ेगा hamburger icon को click करना पड़ेगा like video को select करना पड़ेगा choose video करना पड़ेगा video के right hand side में आपको 3 dot मिलेगा उस dot को click करिएगा 3 dot vertical dots मिलेंगे जिसको click करने पे आपके पास 4 option आएगे add to queue video to playlist, save video to playlist, add to queue add to queue and watch it later और remove it from like video तो आप remove it from like video जब तबायेगा तो video इडिलीट हो जाएगा अब आपको feed में से अगर वीडियो को delete करना है तो आप सबसे पहले YouTube पे जाएए फिर setting में जाएए फिर check keep all my live video private और जितने वीडियों उनको private कर दिजे यो live video है तो आपका वीडियो किसको आपने like किया, किसको dislike किया वो नहीं दिखेगा और इससे आपके viewers जो हैं, उनको कोई problem नहीं होगी और आपका video उसमें दिखता रहेगा नहीं दिखेगा live video तीसरी tip है जिन उन लोगों के लिए जिनको java script थोड़ी बहुत आती हो और वो programming करना जानते हैं लेकिन फिर भी हम advice करेंगे कि आप इसको use मत करिये otherwise अगर कुछ आप गलत कर देंगे तो सारे video डिमीट हो जाएंगे so जान लीजे लेकिन उसको use मत करियेगा go to youtube channel, open browse console करियेगा browse console को open करने के लिए आप control shift और plus j दबाईएगा तो javascript console खुल जाएगा जो view or developer के option में रहता है जैसे ही आप इसको खुलिएगा उसमें ये code जो हम आपको देंगे उसको अगर paste कर दीजेगा तो जित्ते live video वो one by one remove कर देगा और जो लोग javascript जानते वो समझ जाएंगे कि हम क्या बता रहे है इस script के तो कि one by one वो item like item को read करेगा और click पे click कर देगा तो वो video delete हो जाएगा तो this is all today viewers if you like this information and then please comment on the video now I am going to show you practically all these things go to the channel here you have to click the hamburger menu there you will you have to select the live video वा पे live video को select करिये अब live video में right hand side पे जिस video को आपको delete करना है उसको select करके right hand side पे वीडियो को माननी जाइस वाले को करना है तो right hand side पे करियेगा देखिए चार option आगया add to queue, save to watch later, save to playlist, remove from live video तो यह देखिए आपका mobile वीडियो चला गया आप दूसरा भी कर सकते हैं आप तीसरा भी कर सकते हैं इस तरह से आप वीडियो को one by one कर सकते हैं लेकिन अगर आपको java script आती है तो जो हमने बताया उससे आप सारे वीडियो एक click में हटा सकते हैं but you don't use it और यहां पे देखिए बहुत से YouTube channel demonetize हो रहे हैं तो प्लीज आप लोग बहुत careful हो जाईए और कुछ भी उनके rule को मत तोड़िये so this is all today viewers if you like it please share and subscribe my channel रता नगरवाल आईची informer follow my all social media link यह मेरा channel है जिसमें community पे आप लोग जाईगी और होना पर comment करिये देख सारे पोल दिये हुए है जिसको आप जिस पर आप answer करिये इसमें डेल सारे videos भी है जिसको आपको comment करना है अगर आप उसको interested है तो अपने choice का video पढ़कर उसके please comment करिये आप लोग community पे भी जाईए please support करिये thank you